Hello everyone, my name is Shreya और आज मैं अपने चैनल एडवाइस ऑन के थ्रू आप सबको सिखाने जा रही हूँ कि कैसे हम अपने B S N L F T T H और we can say B S N L fibre का पासवर्ड चेंज कर सकते हैं कर सकते हैं। यूजुअली जब भी हम कनेक्शन लेते हैं तो हमें डिफ़ॉल्ट पासवर्ड दिया जाता है जो कि usually one two three four five six seven eight होता है या फिर कईयों को कुछ और होगा। तो हर कोई चाहता है कि हम अपना पासवर्ड चेंज करें। तो आज चलो हम सीखते हैं कि कैसे हम अपना पासवर्ड चेंज कर सकते हैं। सबसे पहले हमें अपने फ़ोन या लैपटॉप में वह कोई भी वेब ब्राउज़र जो हो उसे ओपन करना है। जैसे कि मेरे फ़ोन में क्रोम है तो मैं क्रोम को ओपन करूँगी। क्रोम को ओपन करने के बाद अब हम सभी जो है आईपी एड्रेस एक ही हमें डालना होता है और उस वो आईपी एड्रेस है one nine two point one six eight point one point one. तो अब मैं वो टाइप करती हूँ one nine two point one six eight point one point one. हम जैसे ही इसे सर्च करेंगे तो हम ऐसे वेब पेज पे पहुंच जाएंगे जहां पे हमसे यूज़र नेम, पासवर्ड और वेरिफिकेशन कोड मांगेंगे। यूज़र नेम जो होता है वो हर किसी का एडमिन होता है, in the small letter A D M I N. Password अगर हमारा जो मॉडम है बी एस एन एल वालों का, अगर वो यूनिवे है तो हमारा पासवर्ड जो होता है वो होता है U N I W A Y one two three और वेरिफिकेशन कोड जो कि इधर लिखा है zero L nine K C. Password जो है वो अगर आपका यूनिवे नहीं है तो आप अपने जो भी एजेंट हो उनसे पूछ सकते हैं कि हमारा पासवर्ड क्या है जिन्होंने आपका कनेक्शन दिया है। इन केस अगर तो मोस्टली जो भी बी एस एन एल का जब भी कनेक्शन लेते हैं तो हमारा जो मॉडम जो लगता है वो मोस्टली यूनिवे ही लगता है। अगर आपका पासवर्ड कुछ और है तो आप अपने जो भी कनेक्शन लगा लगाने आते हैं उनसे पूछ लीजिएगा एक बार कि यह पासवर्ड क्या है। उसके बाद आपको लॉगिन करना है। आप जैसे ही लॉगिन करेंगे तो आप ऐसे वेब पेज पे पहुंच जाएंगे जहां पे वेब मैनेजर लिखा होगा और उसके नीचे कुछ ऑप्शंस दिए होंगे। हमें इस ऑप्शंस में से नेटवर्क के ऑप्शन पे क्लिक करना है। नेटवर्क के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद W L A N, W LAN, इस पे क्लिक करना है। डब्ल्यू लैन पे क्लिक करने के बाद साइड में फोर ऑप्शन है, W LAN basic, W LAN advance, W LAN security, W P S configuration. In this case we have to click on W LAN security. जब हम डब्ल्यू लैन सिक्योरिटी पे क्लिक करेंगे तो हमें एक ऐसा ऑप्शन आ जाएगा, pre shared key format passphrase, pre shared key. So here in the key, this is the place where your default password would be written. In this place हमें ये इस जगह पे हमें जो भी हम पासवर्ड सेट करना चाहते हैं वो पासवर्ड सेट कर लीजिए और उसके बाद अप्लाई चेंजेस पे क्लिक कर लीजिए। आप जैसे ही अप्लाई चेंजेस पे क्लिक करेंगे आपका पासवर्ड चेंज हो जाएगा। तो ये है मेरा इतना ही था कि हम कैसे पासवर्ड चेंज कर सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आएगी तो ज़रूर सब्सक्राइब और शेयर कीजिएगा। Thank you.